Hello my dear students, how are you dear? आप सभी लोग कैसे हैं? हम उम्मीद करते हैं डियर कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। तो इस लाइव सेशन में हम आप सभी का स्वागत करते हैं अपने प्लेटफॉर्म Just Well Classes पर। तो डियर आप सभी लोग का मैं भी आज सूचित कर दें कि जो अभी तक जो है, जो स्टूडेंट अभी तक जो है Just Well Classes app, Just Well Classes app को डाउनलोड नहीं कर पाए हैं, वे तुरंत प्ले स्टोर से जाकर मात्र 299 में वैलिडिटी पूरे 1 ईयर, यानी कि डियर एक वर्ष में आपको इतनी सारी तैयारियां का मौ-, मौका मिल रहा है 299 में। बहुत बड़ी चीज है डियर, ये आप अवसर ना खोवें, इस अवसर को आप अचीव करें जिसमें आपको मिलता है Sunday prize test, full syllabus, live classes, group discussion, personal guidance, PDF notes, mock test, model paper और मैराथन क्लास। इतनी सारी सुविधा आपके घर बैठे पहुंच रही है। तो आप सभी लोग डियर जो है आप जरूर जो है Just Well Classes app को डाउनलोड कर लें ताकि अपने टारगेट को आप पूरी कर सकें। Thank you so much. उम्मीद करते हैं इस कार्य को आप डन कर लिए हो, कर लिए होंगे, जो नहीं किए हैं वो कर लें। ठीक है, वेरी गुड, थैंक यू। तो डियर आपके अकॉर्डिंग, आपकी अकॉर्डिंग जो है आज लिटरेचर स्टार्ट किया जा रहा है। लेसन नंबर 4 है और लेसन नेम है, पार्ट का नाम है the rattrap. क्या है? rattrap. ये कहानी जो है बहुत ही फैंटास्टिक और बहुत ही चार्मिंग है, बहुत ही आकर्षक भरा है और इसमें कुछ शिक्षा भी मिलती है जो आपके सार्वजनिक लाइफ में, पब्लिक लाइफ में किस तरह से ये सिचुएशन देखने को मिलता है, आप समझ सकते हैं इसमें। हाँ, good afternoon dear Anjali Prajapati, आप सभी लोग कनेक्ट हो जाएं dear. Hmm, Alvia ji good afternoon dear, Jalal Chauhan ji good afternoon, Anjali Prajapati good afternoon dear. तो सभी लोग कनेक्ट हो जाएं।
ठीक है, बहुत अच्छा। जलाल जी और Nihal Pandey, how are you dear Nihal Pandey ji? Sachin Jaiswal, good afternoon dear. Raman Yadav, good morning, good afternoon. Sapna Rai, good afternoon dear. Aditi Srivastava, good afternoon dear. Hmm, Aditi Srivastava, बहुत अच्छा। निहाल पांडे जी बहुत दिन के बाद दिख रहे हैं। You came after long time dear, why? I am fine Jailal Chauhan ji, how are you dear? Always gym, I am quite well dear, how are you? तो सभी लोग क्लास को लाइक शेयर कर दीजिए। I am fine dear Jalal ji. Mahesh Chauhan, good afternoon. Nihal Pandey, I became very happy because you are also fine. Sapna Rai, how are you dear Sapna? Himanshu, Himanshu Yadav, how are you Himanshu? Sachin Jaiswal, I am quite well dear, how are you? ठीक है, तो मैं आपको अब क्लास की बात किया जाए, इस टॉपिक की बात किया जाए, इस टॉपिक के अंतर्गत जो है इतनी बेहतरीन चीज है, एक बंदे की स्टोरी है जो चूहेदानी बेचता है। ठीक है, आज क्या पढ़ाएँगे? लिटरेचर, लेसन नंबर 4, लेसन का नाम है the rattrap. मैं लिख रहा हूं, हम्म, क्या है आपको पता है लेसन का नाम? The rattrap. Hmm, about the author, थोड़ा लेखक के बारे में हम बता दें। First of all about, about the, about author. ठीक है, मैंने क्या लिखा? अबाउट ऑथर। हम्म, अबाउट ऑथर, लेखक के बारे में। ठीक है, हाँ, the rattrap ये बुक में है डियर, ये लेसन नंबर 4 में है, ये बुक में है। हाँ निहाल, सेल्मा ओटेलिया लेवी जुल्फर जो सेल्मा ओटिलिया, सेल्मा, सेल्मा, थोड़ा सा मैं इनके बारे में बता दूं लेखक के बारे में। सेल्मा ओटिलिया लोविसा, सेल्मा ओटिलिया, सेल्मा ओटिलिया, ठीक है, हाँ, सेल्मा ओटिलिया लोविसा, लोविसा, ठीक है, सेल्मा ओटिलिया लोविसा लेजर लोप, लेजर लोप, ठीक है, हाँ लेजर, हाँ बहुत सही, ठीक है, न्याल पांडे, हाँ बी लेजर लोप 20 नवंबर 1858 की मैटर है। 20 नवंबर, 20 नवंबर 1858 में क्या हुआ था डियर? 20 नवंबर 1858 से लेकर 16 मार्च 1940, 16 मार्च 1940, 16 मार्च 1940 एक स्वीडिश लेखक और शिक्षक थे। एक स्वीडिश लेखक, एक स्वीडिश, एक स्वीडिश लेखक, एक स्वीडिश लेखक, एक स्वीडिश लेखक, स्वीडिश, एक स्वीडिश लेखक, एक स्वीडिश लेखक, एक स्वीडिश लेखक और शिक्षक थे। और शिक्षक, ये लेखक भी थे और शिक्षक भी थे, दोनों थे। स्वीडिश लेखक और शिक्षक भी थे, ठीक है। हम्म, मानसू गुड आफ्टरनून। ये चैप्टर पढ़ना है डियर।
हाँ ये चैप्टर पढ़ना है, ये चैप्टर कंपलसरी है। हम्म ठीक है। और शिक्षक भी थे। वह साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली शिक्षक भी थी, ये महिला हैं। वह साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली, वह साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली, वह साहित्य में, वह साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली, ये भी नोबेल पुरस्कार विजेता हैं, नोबेल पुरस्कार जीतने वाली, नोबेल पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार जीतने वाली, नोबेल पुरस्कार जीतने वाली, हम्म हाँ ठीक है। सलोनी आई है, good afternoon, welcome dear Vishant. ये क्या है, महिला है ना? यूपी बोर्ड के स्टूडेंट ज्यादा केयर करें और रिप्लाई कीजिए, ये महिला है कि पुरुष हैं? हम्म ठीक है। ये डियर, ये जो है, जो सिलेबस न्यू सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग इस चैप्टर को इंक्लूड किया गया है। ठीक है, ये चैप्टर पढ़ना है। हाँ ये चैप्टर पढ़ना है डियर, रिलेशन नंबर 4 में flamingo बुक में है, जो नई सिलेबस नो गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है उसमें ये डाला गया है, पुराने सिलेबस में ये चैप्टर नहीं है। डीप वाटर के बाद इसी का नंबर है। ठीक है, Lakshman Rajput, good afternoon dear, welcome dear Vishant. हाँ वोमेन थे। हम्म देखो विशांत बिहार से है लेकिन बात को समझ रहा है। हाँ हाँ यूपी बोर्ड का है, यूपी बोर्ड वाले स्टूडेंट केयर कर रहे हैं, ये पढ़ना लेसन नंबर 4 में इंक्लूड किया गया है। डीप वाटर के बाद इसी लेसन का नंबर है, है ना अलवी? यस सर है। ये न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग है, ये ओल्ड सिलेबस में नहीं, ओल्ड सिलेबस में तो कुछ और था, ये न्यू सिलेबस में स्टैंडर्डाइज है। ओके हाँ ओमेन। तो यूपी वाले सोए नहीं, इतने अच्छे तो बिहार के स्टूडेंट दे रहे हैं जवाब। हाँ हेमंत, गुड आफ्टरनून डियर। अच्छा आप यूपी से हो, हम बिहार के समझते हैं डियर तुम्हें विशांत। हाँ ठीक है ठीक है, तो रिप्लाई करते रहो। महेश चौहान रिप्लाई करो dear. Kartika Sharma, how are you dear?
अच्छा आप यू लखनऊ के हो, हमसे बिहार बक्सर डिस्ट्रिक्ट से हो। अच्छा अच्छा, आज समझे विशांत हम। Okay Nandini, good afternoon dear. हाँ ये न्यू चैप्टर है, दिस इज न्यू चैप्टर। चलिए, वह साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली क्या थी? पहली महिला थी, पहली, पहली महिला लेखिका थी, पहली महिला लेखिका, पहली महिला लेखक, लेखिका थी, थी कि नहीं थी? ठीक है, हाँ ठीक है। ये रहा आपका थोड़ा सा मैटर लेखक के बारे में, संक्षिप्त मैंने बताया है। ठीक है नंदिनी, समझ में आ रहा है? हाँ अंजलि, ठीक है, पढ़ना है सर, बिल्कुल वही तो बात कर रहे हैं। तो थोड़ा सा लेखक के बारे में सुन लीजिए, जो the rattrap के बारे में लिखी है कि ये कहाँ से बिलोंग करती हैं। लक्ष्मण राजपूत, ओके डियर, ये क्या कहना चाहती हैं the rattrap के बारे में, जिसमें कौन-कौन कैरेक्टर हैं, कौन-कौन पात्र हैं और इस बारे में क्या-क्या बताना चाहती हैं, या आपको हम बताना चाहेंगे। ठीक है, कोई हटेगा नहीं, अभी थोड़ा सा आ रहे हैं आप। ठीक है, अब समझ में आ रहा है, क्लियर दिख रहा है? हाँ Prince Rajput, I am quite well dear, how are you? तो ये जो है हम आपको बता रहे हैं ये लेखक के बारे में कि सेल्मा ओटेलिया लोबिसा लेजरलो 20 नवंबर 1858 यानी 1852 16 मार्च 1940 एक स्वीडिश लेखक और शिक्षक भी थी। ये क्या थी, ये क्या है? दो चीज यहाँ केयर कीजिए। हाँ स्वयं झा, हाँ सर, देखिए पहले बात तो ये लेखक भी थे, लेखक भी थी और शिक्षक भी थी, टीचर भी थी। ठीक है, इट इज क्लियर। हाँ ब्लॉगिंग आइडिया करें सर, ये, ये चैप्टर इतनी बढ़िया है, आप लोग को बहुत मजा आएगा सुनने में। विशान सही कह रहा है, अगर ये बिहार के स्टूडेंट है भी तो सुन रुके रहेंगे और समझेंगे। ये लिटरेचर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहले लेखक के बारे में बता रहे हैं, आप सुन लीजिए, इसके बाद तो फिर आपको समझ में आएगा। ठीक है, हाँ वीडियो साफ दिख रहा है ना? वीडियो साफ दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं ना है?
वीडियो और वॉइस ऑल आर क्लियर? ओके, ठीक है। अब आइए चलते हैं हम लोग आगे। तो इनकी दो वैल्यू है, एक लेखक भी थी, राइटर भी थी और एक टीचर भी थी। और एक चीज इनकी और खासियत था, क्या खासियत था जानते हैं? ये वह साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला लेखिका थी। ये भी एक चीज इनकी खासियत है, ठीक है। हाँ, आलवी अजीम कहानी बहुत ही अच्छा है, आगे इसकी कहानी बताएँगे, एकदम ह-, आप लगेगा कि नहीं सर बहुत अच्छा है। हाँ, तो ये चीज जो है थोड़ा लेखक के बारे में सुन लीजिए, लेखिका के बारे में, कि ये प-, प-, साहित्य में जो है नोबेल पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला लेखिका थी, ठीक है। हाँ, गुड आफ्टरनून सलोनी। अब आगे चलते हैं और ये लिखी हैं आपको, हम्म, summary of, summary of the rattrap, summary मैं बताने जा रहा हूं, summary of the, summary of the rattrap क्या है? रैट, rattrap, ये है लेसन का नाम भी, ये है लेसन्स नेम, ये है आपका लेसन्स नेम, ये क्या है? लेसन्स नेम भी है, ठीक है डियर। ये पार्ट का नाम है rattrap, हम्म, rattrap, ये लेसन्स का नाम है rattrap, summary of the rattrap lessons name, ठीक है। हाँ, by Lagerlöf, written by, written by, ये किनके द्वारा लिखा गया है? मैंने आपको परिचय बता दिया है, मैंने आपको परिचय बता दिया है, ठीक है। Written by Selma Lagerlöf, Selma, Selma Lager, Selma Lagerlöf, ठीक है। हिंदी में भी लिख देते हैं, लिख दिए थे भी, Selma Lagerlöf, Selma Lagerlöf, ठीक है डियर। ये, ये लिखा है, लेखिका है सेल्मा लेजरलोफ, ठीक है, सेल्मा लेजरलोफ ने लिखी है। आपको पता चल गया कि पार्ट का नाम क्या है, इसके राइटर कौन है, ठीक है, इसके राइटर कौन है।
हम्म, सेल्मा लेजरलोफ। हाँ डियर सानिया खान, समझ में आ रहा है? बहुत अच्छी कहानी है ये कहानी। कहानी का समरी हम बताने जा रहे हैं। कहानी का समरी क्या है आप सुनिए। यह कहानी एक गरीब आवारे की है। यह कहानी, यह कहानी एक गरीब, गरीब आवारे की है, गरीब आवारे की है। पहली बात, ये कहानी किसके बारे में है सुन लीजिए सभी लोग। हाँ, ये सेल्मा, सेल्मा लेजरलोफ ये कहानी उस गरीब व्यक्ति के बारे में दर्शा रही है, या वह गरीब आवारा भी कहा था अपने आप को, वो खुद बोलता है व्यक्ति, उसके बारे में बयां करना चाहती हैं कि वो व्यक्ति जो चूहेदानी बेचता था, rattrap का काम करता था, वो किस तरह से जो है खुद जो है एक दिन अपने जाल में फंस जाता है। वो दुनिया को किसी और नजरिए से देख रहा था, rattrap की तरह देख रहा था, और वो सोचता था कि जो है दुनिया rattrap है। लेकिन मैं आपको बताता हूं कि एक दिन जो है, हाँ Manish Maurya ji, how are you dear Manish Maurya, I believe you are fine. तो मैं ये कहानी इतनी अच्छी है कि मैं एक एक पॉइंट बताऊंगा, कुछ पॉइंट लिखेंगे भी ताकि मामले आपको क्लियर रहें और किसी भी प्रकार के दिक्कत ना हो। जो कहानी का समरी है आप तक पहुंचेगा पूरे कॉन्सेप्ट और पूरे जो है भावों के साथ। तो आइए हम चलते हैं। हम्म, हाँ जी, ओके। तो ये कहानी गरीब आवारे की है जो घूम घूम कर चूहा पकड़ने का जाल बेचा करता था। जो घूम घूम कर, जो घूम घूम कर क्या कर रहा था, घूम घूम कर, घूम घूम कर चूहा पकड़ने का जाल बेचा करता था। चूहा, चूहा पकड़ने, चूहा पकड़ने का जाल, चूहा पकड़ने का जाल बेचा करता था। चूहा पकड़ने का जाल यानी चूहेदानी, चूहेदानी, ठीक है। शॉर्टकट में क्या बोलते हैं, चूहेदानी बोलते हैं ना। हाँ, चूहा पकड़ने का जाल चूहेदानी बेचा करता था, बेचा करता था, बेचा करता था, ठीक है। इस व्यक्ति के बारे में थोड़ा सुन लीजिए। हाँ हाँ, इंग्लिश में भी लिखेंगे, जिसकी क्वेश्चन आंसर टोटली इंग्लिश में होगी। ठीक है, पहले सुन लीजिए, पहले मैटर को सुन लीजिए अच्छे से। ठीक है, चूहेदानी बेचा करता था, उसका जीवन संघर्ष और दुख से भरा होता था। उसका जीवन जो है, उसके जीवन की बात करें तो उसका जीवन संघर्ष, उसका जीवन संघर्ष, उसका जीवन संघर्ष और दुख से भरा होता था। संघर्ष और दुख से, दुख से भरा होता था। मैंने क्या बोला? उसका जीवन संघर्ष और दुख से भरा होता था, क्योंकि उन्हें जीवित रहने के लिए भीख मांगना, क्योंकि उन्हें जीवित रहने के लिए, क्योंकि उन्हें, क्योंकि उन्हें जीवित रहने के लिए, क्योंकि उन्हें जीवित रहने के लिए, क्योंकि उन्हें जीवित रहने के लिए भाई कोई तो कोई काम करना पड़ेगा। Good afternoon Anshu, S L Dhananjay Yadav ji, welcome at my Justwell platform and good afternoon dear Dhananjay Yadav ji. UP semester study तो चला जा रहा है, आज प्राइवेट क्लास था, हमने क्लास लिया है सेमेस्टर का डियर। हाँ, देखिए आप अगर आप परचेज किए होंगे तो गया होगा वीडियो, आप देखे होंगे, नहीं तो फिर प्राइवेट था। ऑल गेमिंग गुड आफ्टरनून। हाँ बिल्कुल किंग जी, यूपी सेमेस्टर क्लास चल रही है भाई, चली है, प्राइवेट था ना इसलिए आप नहीं देखे होंगे। हेमंत जी ठीक है, हम्म, online study good afternoon. Raju Yadav ji good afternoon. तो ये जो मैटर है, ये कहानी एक गरीब आवारे की है। वह घूम घूम कर चूहा पकड़ने का जाल, जो चूहा पकड़ने वाला जाल जानते हैं ना, चूहा पकड़ने वाला जाल को चूहेदानी भी बोलते हैं। ठीक है, देहातों में इसको बड़ा यूज करते थे लोग, बताते हैं लोग, हम भी सुने कहानी कि पुराने समय में क्या होता था कि लोग उस चूहे, चूहा को पकड़ने के लिए चूहेदानी का प्रयोग करते थे। वही चीज ये बे-, बेचा करता, उसका जीवन बड़ा संघर्ष और दुख से भरा होता था, क्योंकि उन्हें जीवित रहने के लिए, क्या करना पड़ेगा जीवित रहने के लिए? भीख मांगना और कभी-कभी छोटी चोरी करना पड़ता था। ये क्या करता है के लिए भीख मांगना, भीख मांगते थे, भीख मांगना इसकी दिनचर्या बन गई थी, भीख मांगना और छोटी-छोटी चोरी करना, और छोटी-छोटी और छोटी-छोटी चोरी करना। क्या करना? चोरी, चोरी करना पड़ता था, चोरी करना पड़ता था। किसको? उस गरीब आवारे व्यक्ति को, ठीक है। हाँ, भीख मांगना और चोरी करना पड़ता था। इस कहानी ये बयां कर रही है कि यह कहानी, हाँ, कि वो जो है उन्हें अपने जीवित रहने के लिए, हम्म, जीवित रहने के लिए ऑल गेमिंग सर मैंने कोर्स को परचेज किया है, तो परचेज किए डियर तो आपको आना चाहिए, नहीं तो हम अशोक सर से बात कर लेंगे। अच्छा क्या बात है भाई, ठीक है, ठीक है किंग। वो क्या करता था बेचारा भाई, जीवित तो रहना पड़ेगा, जीवित रहने के लिए उसको छोटी-छोटी जो है चोरी भी करनी पड़ जाती थी बीच-बीच में। चूहेदानी से कितना पैसा कमाएगा, इसलिए उसको जो है प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता था, तो बीच-बीच में छोटी-छोटी चोरियाँ भी कर लेता था और घूम-घूम कर चूहेदानी भी बेचता था। अब सुने रहिए, कहानी आगे बढ़ रही है, ठीक है डियर, बहुत अच्छा। हाँ, नि-, न-, Nikita Gupta ji, what is your question, tell me and I will reply for specially your question, tell me. Hmm, ठीक है, संकेत मिल रहा है, क्लियर है सर, यहां तक तो क्लियर, आगे बढ़ते हैं हम। हम्म, इसके बाद क्या हुआ, वह एक स्थान दूसरे स्थान पर चल, एक उसकी आदत थी, वह एक स्थान से, वह एक स्थान से दूसरे स्थान, वह एक स्थान से दूसरे स्थान प्रायः पैदल, प्रायः क्या करता था, प्रायः पैदल चला करता था। भाई पैसे वाला तो था नहीं, प्रायः पैदल चला करता था, ठीक है। रेडा ठाकुर, हम्म, तो वह एक स्थान दूसरे स्थान प्रायः पैदल चला करता था, पर कहीं भी उसका स्वागत नहीं होता था, पर कहीं भी, कहीं भी उसका स्वागत, कहीं भी उसका स्वागत नहीं किया जाता था, या कहीं भी उसका स्वागत नहीं होता था।
ठीक है, वह एक स्थान दूसरे स्थान प्राय पैदल चला करता था, पर कहीं भी उसका स्वागत नहीं होता था। हाँ, ये बात को समझ लें। एक दिन वह अपने चूहा पकड़ने, ठीक है, एक दिन की बात है, एक दिन, एक दिन की बात है, हम्म, ठीक है, शेड्यूल मालूम कर लीजिए गेमिंग जी। हाँ, तो एक दिन की बात है, एक दिन क्या है, वह अपने चूहा पकड़ने के जाल को देखकर, वह अपने चूहा ने चूहा पकड़ने, चूहा पकड़ने के जाल को देखकर, जाल को देखकर, ठीक है, क्या करता है, मुस्कुराता है। क्या करता है, मुस्कुराता है। हम्म, मुस्कुराता है, मुस्कुराता है, ठीक है। क्यों मुस्कुराता है? क्योंकि वो कुछ सोचता है और उसे ऐसा लगता है कि, और, और उसे ऐसा लगता है कि, और उसे ऐसा लगता है कि, कैसा लगता है आपको पता है? वो बहुत दिमाग लगाता है, मेडिटेट करता है, हाँ, मनन करता है कि एक दिन वो क्या करने लगा, चूहा पकड़ने के जाल को खुद देख रहा है और उस चूहेदानी को देखकर मुस्कुरा रहा है। क्यों मुस्कुरा रहा है आप सोच, आप समझिए। हम्म, उसका, और उसे ऐसा लगता है कि पूरी दुनिया क्या है, पूरी दुनिया ही एक जाल है, पूरी, पूरी दुनिया ही एक जाल है, पूरी दुनिया ही क्या है, पूरी दुनिया ही, पूरी दुनिया ही एक, पूरी दुनिया ही एक क्या है, जाल है। ये सब मेन पॉइंट है। हाँ, आप कहाँ जाएँगे? आप चले जाइए रेसुआ सेमेस्टर के प्ले, कम्युनिकेशन प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर वीडियो मिल जाएगा। ठीक है, हाँ, वहाँ रेशमा रेसुआ सेमेस्टर चैनल पर जाइए आप, जाने के बाद आप कम्युनिकेशन प्लेलिस्ट में जाकर देखेंगे तो वीडियो मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा। हाँ, कि पूरी दुनिया ही एक जाल है। ठीक है, हाँ, ये चीज है। अपनी प्राकृतिक सुंदरता, खुशी और दुख, अपनी प्राकृतिक सुंदरता, अपनी प्राकृतिक सुंदरता, ठीक है, अपनी प्राकृतिक सुंदरता, खुशी और दुख, आश्रय भोजन, खुशी और खुशी और दुख, खुशी और दुख, आश्रय भोजन कपड़ों वाली, आश्रय भोजन, हम्म, प्राकृतिक सुंदरता, खुशी और दुख, आश्रय भोजन और कपड़ों वाली दुनिया कुछ भी नहीं, और कपड़ों वाली और कपड़ों वाली दुनिया कुछ भी नहीं, दुनिया कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। एक दिन ऐसा सोच रहा है, ठीक है, दुनिया कुछ भी नहीं बल्कि एक rattrap है, बल्कि एक जाल है, बल्कि एक rattrap है। rattrap का मतलब rattrap अथवा एक जाल है, अथवा एक क्या है, जाल है, अथवा एक क्या है, जाल है। ऐसा सोचता है, ऐसा वह, ऐसा वह सोचता, ऐसा वह सोचता है, ठीक है, हम्म, संतोष सिंह, हम्म। अब समझिए ये मैटर मैंने जिसकी जो इंपॉर्टेंट सेंस मिल रहा है मैंने लिखा हूं, वह एक स्थान दूसरे स्थान पर पैदल प्राय पैदल चला करता था, पर कहीं भी उसका स्वागत नहीं होता था। एक दिन वह अपने चूहा पकड़ने के जाल को देखकर मुस्कुराता है और उसे ऐसा लगता है कि पूरी दुनिया ही एक जाल है। अपनी प्राकृतिक सुंदरता, खुशी और दुख, आश्रय, भोजन और कपड़ों वाली दुनिया कुछ भी नहीं बल्कि एक rattrap अथवा एक जाल है, ऐसा वह सोचता है। ठीक है, हाँ समझ आ रहा सानिया, ये कौन सोच रहा है? वो भीख मांगने वाला, चूहेदानी बेचने वाला गरीब आवारा व्यक्ति, जो कि आ, वो यहाँ वहां भटकता रहता है, पैदल चलता रहता है, लेकिन उसका कोई स्वागत नहीं करता है। ठीक है, तो वो सोचा कि वो जो अपनी जो है, आ, वो अपनी जो rattrap को देखकर सोचता है दुनिया ही एक ऐसी जाल है। ठीक है, जो जहां भी खुशी, दुखी, आश्रय, कपड़ों वाली दुनिया को कुछ भी नहीं समझता है, वो एक rattrap मान लेता है। एक दिन वो ऐसा सोच रहा है, one day he was thinking about this condition, there is no, uh, happiness and, uh, clothes and different types of dresses rejoicing, and, uh, there is no, uh, taking this, uh, uh, luxurious life in this world, because he thinking about that rattrap, he want to tell similarities between the, uh, rat, uh, like rattrap to this world, because he this his life was not happiness. उसका जीवन जो है खुशमय जीवन नहीं था। हाँ ठीक है, इसलिए वो इस बात को बोलता है कि जो हम जो ये दुनिया है एक rattrap है, एक जाल की तरह है। आगे चलते हैं हम, यहां तक समझ में आ गया? कोई प्रॉब्लम? मैंने मैटर को जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है लिखता चल रहा हूं। हाँ, सानिया खान सर जी बहुत अच्छे से समझा रहे हैं, thank you dear Sania. Manish Maurya ji, आप लोगों ने कल भी अच्छे कमेंट किया था। मनीष मौर्य जी, आलवी अजीम, सानिया खान और आइंस्का, ठीक है, बहुत अच्छा। Aditi Srivastava, thank you dear. तो ये सारी चीजें हैं, अपनी प्राकृतिक सुंदरता, खुशी और दुख को, आश्रय को निराश हो जाता है, वो डिसअपॉइंटमेंट रहता है, इसलिए वो ऐसा कहकर बातचीत बोलता रहता है। ठीक है, आगे चलते हैं। हम्म हम्म वह वास्तव में इसके लिए दोषी नहीं ठहरा, ठहरा जा सकता। वह वास्तव में वह वास्तव में, वह वास्तव में क्या है, रियली उसकी गति थी, वह वास्तव में, ठीक है, वह वास्तव में इसके लिए दोषी नहीं ठहरा जा सकता, वह वास्तव में इसके लिए, इसके लिए दोषी नहीं ठहराया जा सकता, नहीं ठहराया जा सकता। क्यों नहीं ठहराया जा सकता, आप समझिए मैटर को। हम्म, अंजलि प्रजापति, हाँ बोलिए डियर, क्या कहना चाहती हैं? आपका कमेंट नहीं देखे होंगे डियर, क्योंकि मैं लिख रहा हूं तो नहीं क्लियर किए होंगे। कमेंट कर दो, रीकमेंट, कोई दिक्कत नहीं है। तो वह वास्तव में इसके लिए दोषी नहीं ठहराया जा सकता, ठीक है। हम्म, क्योंकि दुनिया ने हमेशा उसे बुरी तरह से व्यवहार किया है, क्योंकि दुनिया ने, क्योंकि दुनिया ने, क्योंकि दुनिया ने हमेशा, हमेशा क्या किया, उसके साथ, हमेशा उसके साथ बुरा व्यवहार किया है, बुरा व्यवहार किया है, हमेशा उसके साथ बुरा व्यवहार किया है, ठीक है, इसलिए वो ऐसा कहकर बोलता है। हम्म, ठीक है, जब मैं क्वेश्चन आंसर इसका कराऊंगा टोटली इंग्लिश में रहेगा, no words will be you find in Hindi, because I want to tell about the summary regarding the chapter in Hindi, because you will be familiar with clarity about the chapter, what is the secret of this line is line by line, because अगर you have capacity to translate into English from Hindi, then you can reply in totally English in for your answer at the time of examination. Okay, so I would like to, uh, write in Hindi just now, uh, in front of you uh, this videos class, uh, but in next part 2 I can write the question and answer totally in English, then you will be becomes very benefit for your exam especially at the time. ठीक है, तो वह वास्तव में इसके लिए दोषी नहीं ठहराया जा सकता क्योंकि दुनिया ने हमेशा उसके साथ बुरा व्यवहार किया है। हम्म, वह उन लोगों के बारे में सोचना पसंद करता था, वह उन लोगों के बारे में, वह उन लोगों के बारे में, वह उन लोगों के बारे में, वह उन लोगों के बारे में सोचना पसंद करता था जिन्हें वह जानता था। सोचना, सोचना पसंद करता था, सोचना पसंद करता था जिनके बारे में वह जानता था, जिनके, जिनके बारे में वह जानता था, उन्हीं के बारे में पसंद करता सोचना, जिनके बारे में वह जानता था। हाँ, जाल में पकड़े गए थे। हाँ, एक दिन की बात है, एक दिन, आप देखिए घटना, दूसरी घटना, एक दिन मैटर चेंज हो जाता है। यहां पर मैं अपनी कलर भी चेंज कर दे रहा हूं ताकि समझ में आए। एक दिन होता क्या है, एक दिन चल, एक दिन चलते चलते उसने सड़क के किनारे छोटा कुटीर देखा। एक दिन चलते चलते, एक दिन चलते चलते सड़क के किनारे, सड़क के किनारे एक कुटीर को देखता है। एक, एक कुटीर, एक कुटीर को देखता है। क्या करता है? एक कुटीर को देखता है। हम्म, चलते चलते कुटीर को क्या करता है? देखता है। उसने सड़क के किनारे देखता है, हाँ, और आश्रय के लिए पूछता है, और आश्रय के लिए, और आश्रय, और आश्रय के लिए, और आश्रय के लिए क्या करता है? पूछता है, पूछा या पूछता है, जो भी लिख लीजिए। हम्म, ठीक है। हम्म, आमतौर पर उसे भगा दिया जाता था, क्योंकि आमतौर पर, क्योंकि आमतौर पर, क्योंकि आमतौर पर उसे, उसे प्रायः भगा दिया जाता था, उसे प्रायः भगा दिया, हम्म, उसे प्रायः भगा, भगा दिया, भगा दिया जाता था, क्योंकि आमतौर पर उसे प्रायः भगा दिया जाता था, ठीक है। लेकिन, लेकिन इस बार वह भाग्यशाली था कि, लेकिन इस बार, लेकिन इस बार वह भाग्यशाली था कि, इस बार वह भाग्यशाली था कि, लेकिन इस बार वह भाग्यशाली था कि उसे इस बार घर के मालिक ने प्रसन्नता से इजाजत दे दी थे कि इस बार घर के मालिक ने, घर के मालिक ने उसे रहने के लिए, उसे रहने के लिए इजाजत दे दी थी, ठीक है, इजाजत, इजाजत दे दी, दे दी थी, ठीक है। हाँ हाँ, while walking he see a cottage on the road, क्योंकि वो रोड पर देखता है सड़क के किनारे, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा पढ़ लीजिए, मा-, आप थोड़ी मामला चेंज हो रही है कहानी स्टोरी के अंतर्गत, आप जो है मामला थोड़ी चेंज हो रही है। हाँ, अब क्या हो रहा है कि वास-, वह वास्तव में इसके लिए दोषी नहीं ठहरा जा सकता, क्योंकि वो दुनिया ने हमेशा उसके साथ बुरा व्यवहार किया है। वह उन लोग के बारे में सोचना पसंद करता था जिनके बारे में वो जानता था। एक दिन चलते चलते सड़क के किनारे एक कुटीर को देखता है और वह आश्रय के लिए पूछता है, क्योंकि आमतौर पर उसे प्रा-, प्राय भगा दिया जाता था, ठीक है। ब-, लेकिन इस बार वह भाग्यशाली था कि इस बार घर के मालिक ने उसे रहने के लिए क्या दे दी थी, इजाजत दे थी, ठीक है। महेश चौहान, हाँ, नियाती सिंह, हाँ ये सही कह रही हैं, कह रहे हैं, हम तो नहीं जानते बार गर्ल और बॉय। ओल्ड क्राफ्टर हाउस था, वो जो झोपड़ी थी वो किसका था, वो ओल्ड क्राफ्टर का घर था, हाँ उसी के घर में रहने के लिए पूछा था। हाँ ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग। हम्म, क्योंकि वह भी अकेला था, मालिक एक बूढ़ा आदमी था। क्योंकि, क्योंकि वह भी अकेला था, वह भी क्या था, क्योंकि वह भी अकेला था, इसलिए क्योंकि वह भी अकेला था, अकेला था कि नहीं था, और मालिक एक बूढ़ा आदमी था, और कुटीर का, और उस कुटीर का मालिक, और उस कुटीर का जो मालिक था, और उस कुटीर का मालिक, हम्म, और उस कुटीर का मालिक एक बूढ़ा आदमी था, एक, एक बूढ़ा आदमी था। ठीक है, क्या था, एक बूढ़ा आदमी था, हम्म, जिसका कोई परिवार नहीं था, जिसका कोई अपना पर्सनल फैमिली नहीं था, जिसका कोई, जिसका कोई अपना, अपना परिवार, जिसका कोई अपना परिवार नहीं था, जिसका कोई अपना परिवार नहीं था। हम्म, ओल्ड मैन को कंपनी मिल गई। अच्छा, crafter had no family, crafter had no family, he was lonely in particular in that hut, in that house. So he liked it to give this shelter for particular that person. Okay? हम्म, तो जिसका कोई अपना परिवार नहीं था, वह किसी से बात करने के लिए रोमांचित था। वह किसी से भी, वह किसी से भी बात कर, बात करने के लिए, बात करने के लिए क्या था, रोमांचित था, या हाँ, रोमांचिक ही लिख सकते हैं, रोमांचिक था। किसी से बात करने के लिए क्या था, रोमांचिक था, रोमांचित लिख देते हैं, रोमांचित था।
हम्म, ठीक है। उसने पेडलर भोजन तंबाकू की पेशकश की, उसने पेडलर, उसने पेडलर, उसने पेडलर, ठीक है, उसने पेडलर भोजन और तंबाकू की पेशकश की, भोजन और तंबाकू, भोजन और तंबाकू की पेशकश की, पेशकश की। हम्म, नहीं, नहीं, भोजन और तंबाकू क्या की? पेशकश की, मतलब पूछा, बहुत सेवा टहल करने की बात कर रहे थे, वो भी भाग्यशाली निकला, वो गरीब आदमी ना भोजन तंबाकू की पेशकश की। हम्म, और बूढ़े आदमी ने अपने मेहमान के साथ, और बूढ़े आदमी ने, और बूढ़े आदमी ने, ठीक है, और बूढ़े आदमी ने अपने मेहमान के सोने से पहले, जो आए थे वो अपने मेहमान, अपने मेहमान के सोने से पहले, अपने मेहमान के सोने, सोने के पहले, ठीक है, अपने मेहमान के सोने के पहले कार्ड भी खेले। कार्ड माने जानते हैं, कार्ड भी, वो कार्ड भी खेलते हैं, मतलब प्ले कार्ड, कार्ड भी खेले। बूढ़ा आदमी बहुत उदार और भरोसेमंद था, क्योंकि वह बूढ़ा आदमी, क्योंकि वह बूढ़ा आदमी बहुत ही, क्योंकि वह बूढ़ा आदमी बहुत ही क्या था? हाँ, क्योंकि वह बूढ़ा आदमी बहुत ही क्या था? उदार और भरोसेमंद था। उदार भी था, उदार और भरोसेमंद था, उदार और भरोसेमंद था, क्योंकि वह बहु-, वह बूढ़ा आदमी बहुत ही उदार और भरोसेमंद था।
अपने अतिथि की प्रकृति को जाने बिना, यहां पर चेंज करेंगे हम, अपने अतिथि जो आए हुए थे महान ये व्यक्ति, अपनी अतिथि को जा, को बिना जाने, जाने बिना, को जाने, हम्म, क्यों, अपने अतिथि की प्रकृति, अपने अतिथि की प्रकृति, अपने अतिथि की, अतिथि की प्रकृति, प्रकृति माने होता है स्वभाव, प्रकृति की, हाँ, अपने अतिथि की प्रकृति की, प्रकृति को, प्रकृति को, हम्म, ठीक है, अपने अतिथि की प्रकृति को जाने बिना, जाने बिना क्या करते हैं, वह सब कुछ बता दे रहा था, वह सब कुछ बता दे रहा था, इसलिए भरोसेमंद व्यक्ति थे। हम्म, ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया। हाँ, आप थोड़ा सुन लीजिए क्या मैटर है जिस, ठीक है डियर, बाद में पूछेंगे। Because I am present during the class, so dear how how can you ask या query just now, because I, I do not want to leave this class. So this is the gigantic problem here. You know that well, every student is connected with this line. So during the class I cannot leave this class. So I cannot, uh, the, uh, give the information particular that sir. Okay, so it, it is the, please take care. I am present in the live class session. So it is not possible to just like, uh, to leaving. After leaving the class, I will query them. Okay.
ठीक है, आप देखिए, क्योंकि वह भी अकेला था और उस कुटीर का मालिक एक बूढ़ा आदमी था जिसका कोई अपना परिवार नहीं था। वह किसी भी बात, किसी से भी बात करने के लिए रोमांचित था। उसने पेडलर भोजन और तंबाकू की पेशकश की और बूढ़े आदमी ने अपने मेहमान के सोने से पहले को कार्ड भी खेला, क्योंकि वह बूढ़ा आदमी बहुत ही उदार और भरोसेमंद था। अपने अतिथि की प्रकृति को जाने बिना वह सब कुछ बता दे रहा था। ठीक है, सुनिए मैटर क्या है। वो आदमी जो बूढ़ा, ये गरीब आदमी था, जो चूहेदानी बेच रहा था, जो rattrap का काम कर रहा था, तो वो घूमते फिरते वो चला जाता है कहाँ पर, आ, वो चले जाता है उस व्यक्ति के पास जो वो भी बूढ़ा व्यक्ति रहता है और बेचारा अकेला रहता है, उसके पास चला जाता है। और जाने के पास वो, वो खुद छोटा मोटी चोरी तो करता था, उसके क्या था, आदत में था, हाँ ठीक है। तो वो क्या किया, लेकिन इस व्यक्ति की स्वभाव देखिए, इस व्यक्ति की स्वभाव देखिए, जो इस व्यक्ति ने उस नए मेहमान को बिना कुछ उसके प्रकृति को, उसके स्वभाव को जाने बिना फटाफट सारी बातें बता दे रहा है। आगे कैसे बताता है आप भी समझ लीजिए कि किसी भी आपके घर कोई नए मेहमान आएगा तो आप खोल कर कोई बात नहीं बता सकते हैं, या अपनी प्राइवेसी चीज को, अपनी गोपनीय की चीजों को आप नहीं पेश कर सकते हैं, लेकिन ये बता रहे थे। हाँ, तो आगे चलिए देखते हैं। हम्म, उन्होंने वह सब कुछ बता रहे थे, वह सब कुछ बता रहा था, वह सब कुछ, वह सब कुछ बता, वह सब कुछ बता रहा था। ठीक है, यहां तक कि अपने पैसे के बारे में बता दिए, यहां तक कि आप समझ लीजिए, इससे बड़ी क्या हो सकती है कि अपने पैसे के बारे में बता दे, यहां तक कि वह अपने, अपने पैसे, पैसे के बारे में भी, पैसे के बारे में भी बता दिए या बता दिया। हम्म, उन्होंने, उन्होंने उनसे कहा कि, उन्होंने उनसे कहा कि, क्या कहा, उनसे कहा कि, उन्होंने उनसे कहा कि उन्होंने पिछले महीने, हम्म, कहा कि पिछले महीने, पिछले महीने क्रोनर कमाए थे, क्रोनर, क्रोनर अर्जित किया था, क्रोनर रुपए का नाम है, क्रोनर अर्जित किया था, क्रोनर अर्जित, क्रोनर अर्जित किया था, हाँ, क्रोनर अर्जित किया था। जब पेडलर को उनकी बात पर विश्वास नहीं होता, जब पेडलर को, जब पेडलर को, जब पेडलर को उनकी बात पर विश्वास नहीं होता तो, जब पेडलर को उनकी बात पर, उनकी बात पर विश्वास, उनकी बात पर विश्वास नहीं होता तो, नहीं होता तो क्या होता है, वो उसे अपने पैसे दिखा भी देता है, तो वह उसे अपना पैसा दिखा भी देते हैं, दिखा भी, पैसा दिखा भी देते हैं, ठीक है। हम्म, जब अगली सुबह, यहाँ मैटर चेंज हो गया, जब अगली सुबह, जब अगली सुबह क्या होता है, जब अगली सुबह बूढ़ा आदमी, जब अगली सुबह बूढ़ा आदमी, बूढ़ा आदमी क्या करता है, हाँ ये क्रोनर है, क्रोनर, हम्म, जब बूढ़ा, जब अगल, जब अगली सुबह बूढ़ा आदमी अपनी गाय का दूध निकालने गया तो अपनी गाय का, अपनी गाय का, अपनी गाय का दूध निकालने गया तो निकालने अपनी गाय का दूध निकालने गया तो, अपनी गाय का दूध निकालने गया तो क्या हुआ? पेडलर भी उठ गया। हम्म हम्म तो पेडलर भी उठ गया, पेडलर भी उठ गया। लेकिन होता क्या है, यस सर, समझ में आ रहा है? हाँ, जब अब सुबह बड़ा आदमी अपनी गाय का दूध निकालने गया तो पेडलर भी उठ गया। पेडलर भी क्या किया? पेडलर भी क्या किया? उठ गया। पेडलर भी उठ गया। उसने बूढ़े को धन्यवाद किया, बहुत दिमाग से काम कर रहा था। उसने बूढ़े को क्या किया? उसने बूढ़े को धन्यवाद किया, बहुत ट्रिक्स काम किया। बूढ़े को क्या किया? धन्यवाद किया। लेकिन धन्यवाद तो करता है, धन्यवाद किया, परंतु आधे घंटे बाद उसके चरित्र में परिवर्तन आ गया। परंतु आधे घंटे बाद, परंतु आधे घंटे, परंतु आधे घंटे बाद उसके चरित्र में परिवर्तन आ गया। उसके चरित्र में, उसके चरित्र में क्या आ गया? परिवर्तन आ गया। क्या आ गया? बदलाव आ गया। उसके चरित्र में परिवर्तन आ गया, परिवर्तन आ गया। समझ में आ रहा है? यहां समझिए, वह सब कुछ बता रहा था, यहां तक कि अपने पैसे के बारे में बता दिया। उन्होंने उनसे कहा कि पिछले महीने क्रोनर अर्जित किया था। जब पेडलर को उनकी बात पर विश्वास नहीं होता तो उसे अपना पैसा भी दिखा देते हैं। जब अगली सुबह बूढ़ा आदमी अपनी गाय का दूध निकालने गया तो पेडलर भी उठ गया। उसने बूढ़े को धन्यवाद भी किया, बूढ़े को धन्यवाद भी किया, बूढ़े क्या धन्यवाद भी किया, परंतु आधे घंटे बाद उसके चरित्र में क्या आ गया? परिवर्तन आ गया। Sania Khan, yes sir, clear, बहुत अच्छे समझ में आ गया। वो बूढ़ा आदमी को धन्यवाद भी करता है, दिमाग से उसको सब कुछ करता है, हाँ, लेकिन हम्म, लेकिन आधे घंटे बाद उसके कैरेक्टर में चेंज आ जाता है, वो चोरी करने के चक्कर में पड़ गया। ये व्यक्ति को देखिए, बूढ़ा आदमी क्योंकि घर में रखा हुआ भी है, इतने भरोसेमंद है कि वो नया समझकर भी अपने कुछ को छिपाया नहीं, पैसे भी दिखा देता। उस क्रोनर जो कमाया था तीस, तीस या जो भी दस क्रोनर या तीस क्रोनर, वो उस क्रोनर को दिखा भी देता है। लेकिन क्या होता है, वो चोरी करने के चक्कर में पड़ जाता है, उसके कैरेक्टर में चेंजिंग आने लगता है आधे घंटे बाद। ठीक है, yes sir, Anjali Prajapati, yes sir, clear है। आगे चलते हैं। हम्म, और उसके अंदर का लालच जाग उठा, और, और उसके अंदर का लालच, और उसके अंदर का लालच क्या हो गया, उसके अंदर का लालच जाग उठा। लालच किया, जाग उठा, उसके अंदर का लालच क्या हो गया, जाग उठा। वह बूढ़े आदमी के घर लौटा, लौट आया और उस बूढ़े, उस बूढ़े आदमी, उस बूढ़े आदमी, हम्म, उस बूढ़े आदमी के घर लौट आया। उस बूढ़े आदमी के घर क्या आया, घर लौट आया। आधे घंटे बाद क्या करता है, लौट कर चला आता है, लौट आया। खिड़की को तोड़ दिया और पैसे की थैली उठाकर भाग गया। इसके बाद वो क्या करता है, इसके बाद वह खिड़की को तोड़ दिया। खिड़की को क्या करता है, खिड़की को, खिड़की को तोड़ दिया, खिड़की को तोड़ दिया तथा तोड़ने के बाद करता क्या है, हम्म, पैसे की थैली उठाकर भाग गया तथा पैसे की, पैसे की थैली उठाकर, पैसे की थैली उठाकर क्या करता है, उठाकर भाग गया। ठीक है, पैसे की थैली उठाकर भाग गया। हम्म, बूढ़े आदमी से धन चोरी करने के बाद, हम्म, बूढ़े, वो किया क्या, बूढ़े, बूढ़े आदमी से चोरी करने के बाद, चोरी करने के बाद, हम्म, हाँ, बूढ़े आदमी से चोरी करने के बाद खिड़की तोड़ता है, थैले उठाता है, भाग जाता है। बूढ़े आदमी से चोरी करने के बाद वो क्या करता है जानते हैं? वो अपने आप से बहुत प्रसन्न था। वह अपने आप से क्या था, बहुत प्रसन्न था, बहुत प्रसन्न था कि वह कितना चालाक और सयाना है, कि वह कितना चालाक, चालाक और सयाना है, चालाक और सयाना है, ठीक है। हालाँकि वह चिंतित था कि वह पकड़ा जा सकता है, हालाँकि वह चिंतित था कि, हालाँकि वह चिंतित था कि मैं पकड़ा जा सकता हूँ, मैं पकड़ा जा सकता हूँ, मैं पकड़ा जा सकता हूँ, हम्म, मैं पकड़ा जा सकता हूँ। और इसीलिए वो जंगल में जाने का फैसला किया, और इसलिए, और इसलिए वह जंगल में, जंगल में जाने का क्या किया, फैसला किया कि हम जंगल में चले जाएँ, क्योंकि पब्लिक हाईवे से जाएगा तो पकड़ जाएँगे। जाने का फैसला किया। जंगल में बहुत देर चलने के बाद, जंगल में बहुत देर चलने के बाद होता क्या है, हम्म, बहुत देर चलने के, चलने के बाद, जंगल में बहुत देर चलने के बाद उसे ऐसा लगा कि, उसे ऐसा लगा कि, अब हम आपको थोड़ा सा बताएँगे। और उसके अंदर का लालच उठा और उसे बूढ़े आदमी के घर लौट आया। इसके बाद वह खिड़की को तोड़ दिया था, पैसे की थैली उठाकर भाग गया। बूढ़े आदमी से चोरी करने के बाद अपने आप से बहुत प्रसन्न था। इसलिए प्रसन्न था कि वो सोचता था कि वो कितना चालाक और सयान, सयाना है। हालाँकि वो चिंतित था कि मैं पकड़ा जा सकता हूँ और इसलिए वो जंगल में जाने का फैसला किया। जंगल में बहुत देर चलने के बाद ऐसा लगा, मैं आपको बता दूँ, हम्म, कि वो आदमी के, वो जो आदमी था जो, अ, rattrap का काम करता था, वो आधे घंटे के बाद उसके जो स्वभाव में, हैबिट्स में जो परिवर्तन आई थी, खिड़की को तोड़ देता है और खिड़की को तोड़ने के बाद वो पैसे की थैली उठा लेता है। थैली उठाने के बाद वो बहुत खुश हो जाता है कि हम बहुत अच्छा काम किए हैं, ठीक है। फिर वो जंगल में भागता है और वह जंगल में भागता है तो वहां भी मामला चेंज हो जाती है। जो दुनिया को देखा था कि इस ट्रैप में है तो वो खुद फंस जाता है। देखिए कहानी मोड़ ले देती है और इसलिए वो चोरी करता है। वो उस भरोसेमंद व्यक्ति को देखिए कि इसको खाना पीना दिया था, उसके साथ खेला था, कार्ड खेला था और जो है उसके साथ जो भी एक अतिथि को सत्कार करने का जो रूल होता है उनके साथ तो फॉलो किया, लेकिन उसके साथ क्या किया, विश्वासघात किया। हम्म, हाँ ठीक है, बहुत अच्छा। आगे क्या होता है, हम्म, ऐसा लगा कि वह एक ही रास्ते में गोल गोल घूम रहा है। ऐसा लगा कि उसे जंगल में, उसे जंगल में ऐसा लगा कि, ऐसा लगा कि वह एक ही जगह, वह एक ही जगह पर, ठीक है, उसे जंगल में ऐसा लगा कि वह एक ही जगह पर रास्ते में गोल गोल घूम रहा है, रास्ते में गोल गोल, ठीक है, गोल गोल क्या कर रहा है, घूम रहा है, गोल गोल घूम रहा है। उसे ऐसा महसूस हुआ।
हम्म, करा, इसका कराएँगे, इसका कराएँगे डियर। हम्म, अब हम देखिए ऐसा कि क्लास अब ज्यादा लेते हैं तो थोड़ी टाइम रहते हम लोग को नहीं बच पाता है ना, बर्डन ज्यादा रहते हैं डियर, तो इसीलिए हम बहुत व्यस्त हैं। I am very busy teacher, I am preparing also and I am teaching also, तो there I have a lot of problems, so I have lot of class also, ये सब सारी चीजें हैं। हम्म, तो ये सारी चीजें उसे जंगल में ऐसा लगा कि वह एक ही जगह पर रास्ते में गोल गोल घूम रहा है और कहीं पहुँच नहीं पाएगा, और, और कहीं पहुँच नहीं पाएगा, और कहीं पहुँच, और कहीं पहुँच नहीं पाएगा। हम्म, और कहीं पहुँच नहीं पाएगा। जल्दी उसे दुनिया उसके बारे में अपने विचार याद आए, जल्दी उसे, तब जल्द ही, तब जल्द ही उसे, ठीक है, तब जल्द ही उसे ऐसा प्रतीत हुआ कि, ऐसा प्रतीत हुआ कि, प्रतीत हुआ कि, प्रतीत हुआ कि इस बार वो खुद जाल में फंस गया है। इस बार, इस बार वह खुद ही जाल में फंस गया है, जाल में फंस गया है। अब इसको मैं कर देता हूँ हाईलाइट, यही मेन पॉइंट है, यही मेन पॉइंट आपका पाया जा रहा है। ये है एकदम जबरदस्त पॉइंट, ये है आपका जबरदस्त पॉइंट। इस बार वह खुद ही जाल में फंस गया है। हम्म, Deepak Kumar, you are most welcome dear Just Well Classes platform. ठीक है डियर, मैं योगेंद्र कुमार डेली में दो बजे लाइव क्लास पर आता हूं। ठीक है, आप जो है इंग्लिश पढ़ सकते हैं और Just Well Classes app को डाउनलोड भी कर लीजिएगा।
हम्म तो उसे जंगल में, हम्म, जिस समय में आ रहा है, हाँ, उसे जंगल में ऐसा लगा कि वो एक, एक ही जगह पर रास्ते में गोल गोल घूम रहा है और कहीं पहुँच नहीं पाएगा। ठीक है, तब जल्दी उसे ऐसा प्रतीत हुआ कि इस बार वह जोधी जंगल में फंस गया है और जंगल में फंसने के लिए और, और जंगल में, और जंगल में, ठीक है, और क्या होता है, और जाल में फंसने के लिए चारा का काम किया। और जाल में यहाँ लिख सकते हैं क्योंकि वो उसके अंदर लालच आ गया था ना, और जाल में फंसने के लिए, और जाल में फंसने के लिए, और जाल में फंसने के लिए चारे का काम किया। चारे का, वो जो चोरी कर लेता है, चारे का, चारे का काम किया। हाँ, उस पैसे ने जो चुरा कर ले आया था, उस पैसे ने, उस पैसे ने जो वह चुरा कर, जो वह चुरा कर ले आया था, जो वह चुरा कर क्या किया था, ले आया था, वो चारे का काम किया, फंस गया वो। यह ठंडी सर्दियों की रात थी, यह ठंडी, यह ठंडी सर्दियों की क्या थी, सर्दियों की रात थी। यह ठंडी सर्दियों की क्या थी, रात थी। और अंधेरे पहले से जंगल के आसपास था, और अंधेरा पहले से ही, अंधेरा पहले से ही जंगल के, जंगल के आसपास था, जंगल के आसपास था। ठीक है, जिसका मतलब खतरे में वृद्धि हुई थी, जो खतरे में वृद्धि हुई थी। क्या हुई थी, खतरे में वृद्धि हुई थी। हम्म, फिर क्या हुआ? हाँ तो यहाँ पर थोड़ा समझेंगे। हाँ पंडित मनीष मिर्जापुर सर जी, मैं आपकी नरेशन वाला वीडियो देखा हूँ, मजा आ गया, बहुत अच्छा डियर। आप वीडियो को देखकर भी हमारे बहुत सारे नॉलेज गेन कर सकते हैं। Just Well Classes के प्लेटफॉर्म पर मैंने बहुत कुछ पढ़ाया है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। और डेली मैं लाइव दो बजे आता हूँ, आप पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। थैंक यू एंड वेलकम। हाँ मनीष कुमार जी, मैं पहले बिहार बोर्ड को पढ़ाया ना, तो फिर एक आध दिन दो दिन इनको भी चलने दीजिए, यूपी बोर्ड के भी, दोनों लोग को हम देख रहे भाई। हाँ सानिया खान क्लियर है सर। बिहार के सिलेबस में कहाँ रहेगा ये? यूपी के सिलेबस की मैं पढ़ा रहा हूँ तो बिहार में रहेगा कहाँ? I am teaching for the specially UP board. मैं दो तीन दिन बाद चालू करूंगा बिहार वाले लोगों का। अच्छा इसको देख लीजिए, जंगल में ऐसा लगा कि वो एक ही जगह पर रास्ते में गोल गोल घूम रहा है और कहीं पहुंच नहीं पाएगा। तब जल्दी उसे ऐसा प्रतीत हुआ कि इस बार वह खुद ही जाल में फंस गया है और जंगल में फंसने के लिए चारे का काम किया। उस पैसे ने जो चुरा कर ले आया था। यह ठंडी सर्दियों की रात थी, अंधेरा पहले से जंगल के आसपास था, जो खतरे में वृद्धि हुई थी, ठीक है। ये क्या कर, कर किया, ये दूसरों के बारे में सोच रहा था, लेकिन वो जो बूढ़ा व्यक्ति का बाद में आधे घंटे बाद जो पैसा चुराने के लिए जो चाहता है और वो चुरा कर जब जंगल में भागता है, जब जंगल में जब जाता है वो, तो, तो वो जब जंगल में गया तो वो बहुत परेशान हो गया, लगा कि मैं एक ही जगह पर हम घूम रहे हैं, और वो फिर सोचता है कि मैं खुद ही जाल में क्या हो गया, फंस गया। ऐसे करके अंदर स्वभाव आता है, ठीक है। हम्म, आगे देखते हैं हम लोग। हम्म, जैसे वो अपनी हिम्मत हारने की कोशिश की, जो ही, जो ही वह अपनी हिम्मत, अपनी हिम्मत हारने, अपनी हिम्मत हारने की कोशिश की, हिम्मत हारने की कोशिश की, जो ही वह अपनी हिम्मत हारने की कोशिश की, तो ही उ-, उसी समय, तो उसी समय, उसी समय एक कारखाने की आवाज आती है। एक कारखाने की आवाज, एक कारखाने की आवाज आती है।
हम्म। अब मैं अपने लेक्चर के, अब मैं अपने लेक्चर के माध्यम से, माध्यम से आपको, अब मैं अपने लेक्चर के माध्यम से आपको बताना चाहता हूं, ठीक है। अब अपने लेक्चर के माध्यम से बताना चाहता हूं क्योंकि मैं थक गया लिखते लिखते सुबह से, ठीक है। अब मैं अपने लेक्चर के माध्यम से आपको बताना चाहता हूं। गुड आफ्टरनून स्टूडेंट आयस्का, how are you dear? You came up, you came late. सुन लीजिए सभी लोग। तो होता क्या है, हम्म, ठीक है, आप लेक्चर सुन लीजिए क्योंकि मैं थक गया, I am tired writing to writing, लिखते लिखते, ठीक है। तो सुन लीजिए, इसका आगे कहानी छोटा रह गया है, मेन मेन पॉइंट में लिख दिया है, अब कोई दिक्कत नहीं होगा। जब वो जंगल में जाता है तो वो एक लोहा का काम करने वाला एक व्यक्ति रहता है, ठीक है। लोहा का काम करने, I am became very happy dear आइंस्का because you are also fine. हाँ हाँ तो कर रहे हैं, पर थोड़ी सी बातें रह गई है। तो हुआ क्या कि जब वो जंगल में जाता है तो आ, वो जब जाता है, वेलकम डियर आइंस्का, तो ये चीज है सानिया खान जी सर। तो होता क्या, जब वो, वो जाता है तो डरने लगता है, तो उसी कारखाने की आवाज आती है। वो लोहे में, लोहा का जो काम करने व्यक्ति होता है वो उसके घर जाता है, ले जाता है और उसको जो है जब ले जाता है तो उसकी एक बेटी रहती है, उस बेटी का क्या नाम है बताइए? आ, हाँ, उस वेलकम आइंस्का, उनके बेटी का क्या नाम है बताइए?
हाँ एडला शायद। तो उनकी बेटी उनको बहुत सपोर्ट करती है, उनकी बेटी उनको क्या करती है, बहुत सपोर्ट करती है। उनके फादर थोड़ा कभी कभी बीच में नाराजगी जाहिर करते हैं, लेकिन क्रिसमस का समय था, क्रिसमस जो क्रिश्चियनिटी में लॉर्ड जीसस के बर्थडे पे जो सेलिब्रेट होता है वो होने वाला था। और आपको पता होना चाहिए कि क्रिश्चियन सोसाइटी में, क्रिश्चियनिटी में जो है वो किसी को गिफ्ट दिया जाता है, किसी से घृणा नहीं किया जाता है, प्रेम किया जाता है। ऐसा करके उनकी बेटी जो है उनको सपोर्ट करती है। लेकिन जब वो कहती कि आप चाहे तो रह भी सकते हैं, आप आ भी सकते हैं अगले क्रिसमस पार्टी में सेलिब्रेशन करने के लिए, लेकिन उनको बेटी को पता नहीं होता है कि ये चोर है या बीच बीच में चोरी करते हैं या इस तरह की इनकी स्थिति, इनकी हैबिट्स है, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, वो जब चर्च में जाती हैं तो उनको किसी के द्वारा पता चलता है कि मेरी, मैं लूटा गया हूं, और वो बंदा कौन था जो चूहेदानी बेचता था, rattrap का काम करता था। तो इनको तुरंत दिमाग में आता है कि ये तो वही व्यक्ति है जो अपने घर में मैं रखा हुआ हूं, लेकिन ये बंदा जो rattrap, जो बूढ़ा व्यक्ति था जो चोरी कर रहा था, उसको भी बहुत सोचा कि इनकी बेटी मुझे कितना सपोर्ट करती है, इतना मान रही है, तो क्यों हम, हाँ जी आज का न्यू चैप्टर है, तो वो सोचे कि क्या जो है हम जो है इनका सपोर्ट न करें। तो जो पैसे की थैली थी और पेपर पर कुछ लिख कर उसको दे देता है, ठीक है, कि जब भी उनकी बेटी आती है तो इस पैसे की थैली को क्या करे, सुपुर्द कर दे। इस सिलसिले में जो है वो वहां पर रख देती है। हाँ सही बात है, एडला विल्सन, उनका नाम था एडला विल्सन। तो एडला विल्सन इस बात को जो है कार्य करती है, ठीक है। तो फिर जो उसको डर लगता है एडला को कि कहीं हमारे घर में कहीं ना कहीं ये चोरी कर लिया होगा, वो जल्द ही वहां सर से आकर वो अपने घर में देखना चाहती है कि वो तो जरूर पक्का लूट के ले गया होगा, क्योंकि वो तो लुटेरा है, वो चोर है, ऐसा करके वो सोचती रहता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। वेलकम डियर आज का। तो ये सारी चीजें हैं। तो ये कहानी के अंतर्गत आपको क्या शिक्षा मिली, इस स्टोरी से आपको क्या शिक्षा मिलती है? हाँ, इस शिक्षा मिलती है कि वो अपने कार्य, जो बुरा काम किया था वो फंस जाता है और उस बुरे काम को फिर पछतावा करता है, रिपेंट करता है, पश्चाताप करता है, ठीक है। हाँ एडला मेंशन, हाँ सही बात, राइट। तो लेकिन उसकी बेटी को वो सोचता है कि इनको हमारे चलते शर्मिंदगी ना उठानी पड़े, ठीक है, हमारे चलते इनको शर्मिंदगी ना होना पड़े, तो इसलिए वो जो है वो उस पैसे की थैली को दे देता है कि इनके द्वारा पैसे की थैली वहां सुपुर्द हो सके, ठीक है। हाँ समझ में आ रहा है?
It is clear? हम्म, ठीक है सपना राय, थैंक यू सर, आप बहुत ही मजा आया क्लास करके। हाँ, कहानी आपको अच्छी लगी, ठीक है Sapna Rai, thank you, thank you much sir, okay welcome dear Sapna. हाँ हाँ राहुल करें सर, इसका शिक्षा मिलती, चोरी नहीं करना चाहिए। जो लेख, जो ये व्यक्ति था, दुनिया को क्या सोचा था कि ये दुनिया जो है ये खुद क्या है, एक जाल ट्रैप की तरह, लेकिन ये खुद एक दिन जाल में फंस भी जाता है। तो ये खुद इसको एहसास होता है जिसके बारे में मेडिटेट कर रहे थे, मनन कर रहे थे, आज मैं खुद फंस गया हूं, ऐसा करके वो अपनी भावना को भी एक्सप्रेस करता है। ठीक है, हाँ सभी लोग लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और ये क्लास सब जगह पहुंचे। ठीक है, और मैं क्लास को एंड करना चाहूंगा। आप लोगों का तहे दिल से मैं स्वागत करता हूं। सपना, आयस्का, शोभनाथ यादव, अंजलि प्रजापति, नीतीश सिंह, नियाती सिंह, ठीक है, एंड नाउ पंडित मिर-, मनीष मिर्जापुर, हाँ हाँ बिल्कुल, और अलवी अजीम, अंजलि प्रजापति, सभी लोग जो है आप लोग लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। आपको क्लास शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। आपको क्लास कैसे लगा आप जरूर जो है कमेंट करें। I will wait you for your comment, like, share. Okay, thank you so much, take care, bye, love you. Thank you, thank you dear to every student of the Just Well Classes platform.